YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
यूपी के सहारनपुर में एक महिला ने दहेज उत्पीड़न और पति के अवैध संबंधों के चलते खुदकुशी कर ली और अपने मायके में फांसी लगाकर खुदकुशी करने से पहले महिला ने वीडियो भी बनाया और चार पेज का सुसाइड नोट भी लिखा। मृतका के पिता ने नानौता थाने में ससुराल पक्ष के लोगों के खिलाफ दहेज हत्या का मुकदमा दर्ज करवाया है। दरअसल सहारनपुर के रहने वाली आरती की शादी तीन महीने पहले यमुनानगर के भभोली गाँव के रहने वाले सुरेश के बेटे अभिषेक के साथ हुई थी, लेकिन शादी के बाद से ही ससुराल पक्ष के लोग उसे प्रताड़ित करने लगे, जिससे तंग आकर महिला ने खुदकुशी कर ली और सुसाइड नोट में महिला ने अपने पति, उसके चाचा और चाची को अपनी हत्या का जिम्मेवार ठहराया है। तो महिला ने खुदकुशी से पहले वीडियो भी बनाई, साथ ही चार पेज का सुसाइड नोट उसकी ओर से लिखा गया। अपने पति, चाचा और चाची को अपनी इस खुदकुशी का जिम्मेदार उनकी ओर से ठहराया गया। दहेज उत्पीड़न के चलते खुदकुशी का यहाँ पर मामला सामने आया है। आपको बता दें कि इस महिला की तीन महीने पहले शादी हुई थी, जिसके बाद ससुराल पक्ष उसे दहेज के लिए प्रताड़ित करने लगा, जिसके बाद सुसाइड करने के लिए महिला मजबूर हो गई और अब सुसाइड उसने किया है। दहेज उत्पीड़न के चलते खुदकुशी का यहाँ पर मामला सामने आया है। तीन महीने पहले इस महिला की शादी हुई थी और चार पेज का सुसाइड नोट भी मौके से बरामद किया गया है। अपने पति, चाचा और चाची को अपनी मौत का जिम्मेदार इस युवती ने ठहराया है। दहेज उत्पीड़न का यहाँ पर मामला सामने आया है। दहेज उत्पीड़न के बाद खुदकुशी इस महिला ने कर ली, आत्महत्या इसने कर ली और तीन महीने पहले इसकी शादी हुई थी। चार पेज का सुसाइड नोट भी बरामद किया गया है, साथ ही वीडियो भी खुदकुशी करने से पहले महिला ने बनाई है और अपने पति, चाचा और चाची को अपनी मौत का जिम्मेदार ठहराया है।